Hello everyone, previous video से हमने स्टार्ट किया था unit number two complex integration. Okay, तो उसमें हमने बेसिक देखा था कि line integral किसको बोलते हैं एंड सिंपल ये हमें याद रखना था, and contour integral means close curve होता है ये। तो उसका इवेल्यूशन किस तरह से करना है उसके बेस पे हमने दो एग्जांपल देखे थे। तो आज मैं बताऊंगा आप यहाँ पे और एक टाइप का एग्जांपल आता है वो ये प्रॉपर्टीज़ ऑफ line integral ये बुक में दी है, लेकिन ये सभी करने की अभी ज़रूरत है नहीं। मान लो कि इजी ही है कि ये लीनियर लीनियरिटी प्रॉपर्टी है, तो उसमें हम क्या करेंगे, मान लो कि दो हमारे कॉम्प्लेक्स फंक्शन है f of z and g of z, दोनों के साथ ये कांस्टेंट मल्टीप्लाई हुए हैं और ये पूरा का हमें इंटीग्रेशन करना है जेड के रिस्पेक्ट में, तो हम दोनों का सेपरेट कर सकते हैं और ये के वन एंड के टू को बाहर निकाल सकते हैं। ये क्या हो गई, लीनियरिटी प्रॉपर्टी, राइट। सो इसका कुछ अभी काम है नहीं। मान लो कि ये एक सेंस रिवर्सल है कि ये ए टू बी है, हमें बी टू ए करना है, तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। ओके, बाद में ये पार्टीशनिंग पाथ है, मतलब कोई हमें कर्व दिया है सी, ओके, वो उसके दो पार्ट है, that curve C consist of a two curve C one and C two, तो हम दोनों का अलग से कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं, पार्टीशन कर सकते हैं। ओके, ये देखो सेम होगा, यहाँ पे सी वन का कर्व होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी टू का कर्व हो जाएगा, राइट। अब देखो यहाँ पे ये है ना, इनसे ज़्यादा अभी हम ये यूज़ करेंगे ml inequality. वो क्या है कि if f of z is continuous on the curve C, okay, function जो है वो कर्व पे कंटिन्यूस होना चाहिए और उसकी लेंथ क्या है, एल है, and f of z, mod of f of z less than equal to m. यहाँ पे ये एम क्या है, ये एम जो है ना वो एक्चुअली अपर बाउंड है। वो क्या है वो आपको मैं बताता हूँ। Then ये कंडीशन होती है, then जिसका भी हमें इंटीग्रल फाइंड करना है, मतलब इनका, ओके, उसका mod less than equal to क्या हो जाएगा, एम एल। देखो ये है, ये याद रखना है, मोड ऑफ जिसका भी यहाँ पे इंटीग्रल फाइंड करना है less than equal to M L. ये एम क्या है, अपर बाउंड है, ये एल क्या है, हमारा जो कर्व है उसकी लेंथ है। सो, इनके बेस पे शायद एग्जांपल आ सकता है ये ही ml inequality. सो आपको कोई बार ऐसा पूछता है कि find out the M L inequality, या तो ऐसा भी पूछ सकते हैं कि find an upper bound, okay, तो हमें ये यूज़ करना है। तो ये शायद आ सकता है, बाकी का तो कोई अभी इम्पोर्टेंट है नहीं। तो इनके बारे में मैं आपको एक दो एग्जांपल जो है इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगा, राइट। सो देखो यहाँ पे एक एग्जांपल है इसके नीचे ही है, देखो एग्जाम में आया हुआ है, find an upper bound for the absolute value of integral. So यहाँ पे फाइंड क्या करना है हमें, अपर बाउंड। ओके, सो मतलब <clears throat> ये ml inequality फाइंड करनी, ये, ये हमें फाइंड करना है, राइट। तो यहाँ पे हमें चाहिए क्या, ये तो हमें दिया हुआ है, देखो ऑफ द इंटीग्रल ये तो हमें दिया हुआ है, ये मैंने ब्रैकेट बनाया। सो हमें तो चाहिए कि ये एम एन एल नहीं देते हैं, एम की वैल्यू एंड एन की वैल्यू हम फाइंड करेंगे और यहाँ पे रख देंगे, वो हमारा आंसर, सिंपल, वही फाइंड हो गया हमारा अपर बाउंड या तो ml inequality. सो ये दिया है value of integral z square d z, right, where C is the straight line. तो कर्व जो है सी मतलब हमारा जो कर्व है वो क्या है, एक स्ट्रेट लाइन है। Line segment from zero to one plus I, मतलब ओरिजिन से स्टार्ट होगा और कहाँ पे है वन प्लस आयोटा, मतलब इस टाइप का होगा कर्व हमारा, ये एक्स और ये वाई, पता चला। देखो तो ये पॉइंट को हमें ये कॉम्प्लेक्स नंबर के फॉर्म में है, उसको पॉइंट में लिखना है, तो यहाँ पे क्या पॉइंट आएगा जीरो जीरो, यहाँ पे क्या आएगा ये वन है एक्स और आयोटा के साथ जो भी है वो वाई, तो ये भी वन वन पॉइंट आएगा, पता चला। सो देखो ये फिगर में बताया गया है। ओके, सो ये इंपॉर्टेंट है समझना। सो हमें क्या चाहिए इसके लिए, अपर बाउंड मतलब ये फाइंड करना है, तो इसमें से ये दिया है सिर्फ एम एन एल की वैल्यू चाहिए। तो पहले हम क्या करते हैं, ये जो लाइन सेगमेंट दी है ना उसकी लेंथ, एल मतलब क्या है, जो कर्व दिया है उसकी लेंथ होती है, राइट। तो हम लेंथ फाइंड कर देंगे। तो कैसे फाइंड करेंगे लेंथ, तो इक्वेशन पता है, दो पॉइंट के बीच में जो लाइन ड्रॉ की है उसकी लेंथ क्या होगी, स्क्वायर रूट ये y x two minus x one square plus y two minus y one square. तो यहाँ पे तो दोनों पॉइंट क्या है, एक्स वन ने वाई वन जीरो ही है, और यहाँ पे क्या है दोनों की वैल्यू वन वन है, तो क्या हो जाएगा one minus zero square plus one minus zero square आ जाएगा। हमारा क्या आएगा आंसर लेंथ का, लेंथ मतलब एल, वन स्क्वायर मतलब वन प्लस वन, तो स्क्वायर रूट टू आ जाएगा लेंथ। ये दो पॉइंट के बीच में जो लाइन है उसकी लेंथ कर्व है वो। सो एल इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारा यहाँ पे रूट टू। ओके, अब क्या फाइंड करना है हमें, एम। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इनका यूज़ करेंगे। देखो सो यहाँ पे जेड की जगह पे हम क्या रखेंगे, देखो इसके अंदर का फंक्शन क्या है, ये एफ ऑफ जेड। तो एफ ऑफ जेड क्या दिया हुआ है हमें, जेड स्क्वायर। तो f of z equal to z square रखेंगे। अब हमें पता है जेड इक्वल टू क्या है, एक्स प्लस आयोटा वाई। तो जेड की जगह पर क्या रखेंगे, एक्स प्लस आयोटा वाई उसका स्क्वायर। तो उसको थोड़ा हम अभी एक्सपांड कर देंगे, तो ए प्लस बी स्क्वायर वाली फार्मूला यूज़ करो तो क्या आती है, x square plus y square ऐसे आती है ना, तो यहाँ पे क्या है एक्स स्क्वायर है प्लस आयोटा वाई है, तो आयोटा स्क्वायर वाई स्क्वायर हो जाएगा। आयोटा स्क्वायर की जगह पे हम माइनस रख देंगे, तो हम डायरेक्ट लिख सकते हैं ऐसे x square minus y square plus two iota x y, ये आ जाएगा। ओके, अब हमें जो है पता है कैसे करना है, पूरा इक्वेशन को हमें एक्स में कन्वर्ट कर देना है या तो वाई में। तो यहाँ पे क्या करेंगे, लाइन दी है हमें, सो ये along the line O A line जो है यहाँ पे ओ एंड ए के बीच में रिलेशनशिप क्या है एक्स एंड वाई का, ये स्ट्रेट लाइन है। और देखो जैसे एक्स बढ़ रहा है वैसे वाई, तो ये लाइन किसकी है, हम लिखते हैं वाई इक्वल टू एक्स की है लाइन। तो वाई की जगह पे क्या रख देंगे, यहाँ पे सब कुछ सभी जगह पे एक्स रख देंगे। तो देखो एफ ऑफ जेड क्या आ जाएगा अभी, यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस यहाँ पे एक्स के जगह पे वाई की जगह पे एक्स, तो क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे भी क्या लिख देंगे एक्स, तो टू आयोटा एक्स स्क्वायर हो जाएगा। वाई की जगह पे एक्स रख देंगे, ये हमें कर्व दिया है उसकी रिलेशनशिप है एक्स एंड वाई की, बस वहाँ से। सो ये x square plus x square minus x square cancel, तो आंसर क्या आएगा टू आयोटा एक्स स्क्वायर आएगा। किसका, ये एफ ऑफ जेड का। अब क्या करते हैं, दोनों साइड पे हम मॉड्यूलस ले लेते हैं। So modulus two iota x square का आंसर क्या आएगा, एक्चुअली कोई भी मॉड्यूलस है मॉड्यूलस जेड, तो हम क्या करते हैं उसका modulus square root x square plus y square करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, स्क्वायर रूट आयोटा वाली टर्म है, एक्स तो है ही नहीं तो वो तो जीरो है, लेकिन उनका स्क्वायर तो क्या हो जाएगा four iota square x square हो जाएगा। सॉरी आयोटा तो आएगा नहीं, वाई स्क्वायर ही करना है, तो आयोटा के साथ क्या है टू एक्स स्क्वायर, तो उसका क्या हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, मतलब उसका स्क्वायर लिख देंगे तो इजी रहेगा, टू एक्स स्क्वायर का स्क्वायर। तो हम ये स्क्वायर रूट के अंदर ये स्क्वायर वाला है तो निकल जाएगा ये, ओके, तो रहेगा क्या answer only two x square. तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा टू एक्स स्क्वायर। अभी एक्स की वैल्यू जो है वो कहाँ से कहाँ तक जाती है, देखो एक्स की वैल्यू जीरो से ये कहाँ तक है, एक्स की वैल्यू यहाँ पे वन है, यहाँ पे जीरो जीरो पॉइंट है तो जीरो से स्टार्ट होती है, और यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या है वन है, तो जीरो एंड वन के बीच में ही आती है एक्स की वैल्यू, मतलब वन से वन या वन से लेस ही है, राइट, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं ना कि f of z is less than equal to two, ओके, यहाँ पे x की वैल्यू जीरो टू वन के बीच में ही है इसीलिए। सो ये हमारा क्या आ गया, ये जो आया वो m आ गया, अपर बाउंड मतलब जो मैक्सिमम वैल्यू फंक्शन की। Okay, so m equal to two आ गया एंड एल इक्वल टू हमारा आंसर क्या था, रूट टू। तो बस इसमें रख देंगे, तो लिखेंगे क्या ये कि modulus z square d z less than equal to M L, मतलब ये दोनों का मल्टीप्लिकेशन। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, है ये पहले जो भी एम एल इनइक्वालिटी है वो लिखनी है, उसके बाद हमारा जिसका इंटीग्रेशन करना वो टर्म और less than equal to M की value root two and sorry two and L की value root two, so two into root two आ गई। ये हो गई हमारी ml inequality. Getting easy है। सो, वैसे भी एक फॉर एग्जांपल यहाँ पे नीचे दिया हुआ है, देखो 2013 में पूछा गया है, उसमें क्या दिया हुआ है, find an upper bound, find an upper bound for the absolute value of the integral. So ये इंटीग्रल दिया हुआ है where c is mod of z equal to 4। अब देखो यहाँ पे अपर बाउंड फाइंड करना मतलब एम एल इनइक्वालिटी फाइंड करनी है, मेन बात किसके लिए, ये इंटीग्रल के लिए। लेकिन यहाँ पे कर्व क्या दिया है, सी। देखो यहाँ पे इसका मतलब क्या है, क्लोज कर्व दिया है, contour curve, right. So C is क्या है, mod of z equal to 4। अब उसका मतलब क्या होता है, मोड ऑफ जेड का मतलब क्या होता है, square root x square plus y square. Okay, हम लिखते हैं ना z equal to x plus iota y करो तो मोड ऑफ ये हो जाएगा square root x square plus y square equal to क्या है, 4। ओके, तो ये आंसर क्या आएगा हमारा अभी, ये जो रेडियस है ना x square plus y square, अभी स्क्वायर दोनों साइड पे हम स्क्वायर कर देंगे। ओके, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी स्क्वायर हो गया दोनों साइड पे। तो यहाँ ये क्या रहेगा, स्क्वायर रूट का स्क्वायर मतलब क्या रहेगा, x square plus y square आ जाएगा, इक्वल टू मैं उसको 4 स्क्वायर ही लिखता हूँ। तो हमारा सर्कल का इक्वेशन क्या आता है, x square plus y square equal to r square आता है। सो यहाँ पे हमारा रेडियस क्या हो गई, ये आर इक्वल टू क्या, देखो 4 स्क्वायर है तो हमारा रेडियस कितनी हो गई, 4 हो गई। तो 4 रेडियस वाला यहाँ पे हमें एक सर्कल ड्रॉ करना है। तो देखो ये एक्स एंड वाई लाइन है और यहाँ पे क्या दिया हुआ है, सर्कल।
एग्जैक्ट पता चला आपको। सो यहाँ पे z equal to क्या आएगा? फोर और यहाँ पे मिनिमम वैल्यू z की क्या आएगी? Minus four okay maximum value यहाँ पे z equal to four और माइनस फोर सो ये फोर रेडियस का एक हमने सर्कल बना दिया। अब हमें क्या फाइंड करना है? अपर बाउंड मतलब ml inequality तो यहाँ पे हमें एम एन एल की वैल्यू चाहिए। तो पहले एल की फाइंड कर लेते हैं। एल का मतलब क्या होता है? जो भी कर्व दिया है हमें, उसका लेंथ राइट तो लेंथ क्या होगी सर्कल के मतलब हम ये पूरा हम कंसिडर करते हैं तो क्या लिखते हैं? टू पाई और लेंथ क्या आती है? टू पाई आर तो आर इक्वल टू फोर रख देंगे। तो देखो ये लेंथ क्या हो जाएगी? टू पाई आर आर की जगह पे फोर रखेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा आंसर एट पाई। तो हमारा एल तो मिल गया एक। अब हमें चाहिए क्या? एम तो उसके लिए हम क्या लिखेंगे? स्टार्ट कहाँ से करेंगे? ये जो इंटीग्रल दिया है ना, उसके अंदर जो फ़ंक्शन दिया है एफ़ ऑफ़ जेड वहाँ से। तो एफ़ ऑफ़ जेड क्या लिखेंगे? ये e raise to z divide by z plus one. अब देखो, दोनों साइड पे हम क्या ले लेंगे? मॉडुलस ले लेंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे? दोनों को इस तरह से लिखेंगे, सेपरेट मॉडुलस लेंगे, modulus of e raise to z divide by modulus of z plus one. Okay, अब फाइंड करनी है हमें अपर बाउंड। मीन्स यहाँ पे देखो मैक्सिमम जेड की वैल्यू कितनी है अभी यहाँ पे फोर है। सो वो यहाँ पे रखते हैं ई रेस टू जेड में। तो देखो e raise to z less than equal to क्या आएगा? ई रेस टू फोर आएगा। ओके, फोर या फोर से नीचे आएगा मेन तो गेटिंग। तो यहाँ पे भी देखो सेपरेट किया तो यहाँ पे क्या किया इनक्वालिटी में less than equal to. So e raise to z mod of e raise to z equal to हम लिख सकते हैं अभी e raise to four. Okay, तो यहाँ पे मिनिमम क्या है देखो जेड की वैल्यू माइनस फोर। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं कि z plus one, okay modulus ये है ना, z plus one greater और इक्वल टू थ्री, जेड की वैल्यू रखेंगे तो यही आएगा। ओके, माइनस थ्री आएगा, एक्चुअली वो मोड में है तो थ्री या थ्री से ज़्यादा। तो ये किसकी आती है? जेड प्लस वन की मोड। हमें एक्चुअली यहाँ पे ये जेड प्लस वन क्या है डिनोमीटर में, तो हम one by z plus one करेंगे mod of z plus one, तो वो ये ग्रेटर इक्वल टू की जगह पर क्या हो जाएगा? लेस देन इक्वल टू, और थ्री की जगह पर क्या हो जाएगा? One by three. सो ये दोनों आ गए हमारे लिए। ओके, ये less than equal to important है। सो देखो तो इनकी जगह पे हम क्या लिखेंगे अब ई रेस टू फोर, और ये one by z plus one की जगह पे one by three, e raise to four into one by three मतलब डिनोमीटर में थ्री लिखेंगे, यानी <clears throat> क्योंकि ये जो मिनिमम वैल्यू जो है ना वो डिपेंड करेगी इस पे ही डिपेंड करेगी।
कितने आती है। तो यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू हमें एंटर की और यहाँ पे मिनिमम वैल्यू, राइट। तो इस तरह से हम ये लिख सकते हैं। अब देखो यहाँ पे ये क्या आ गया हमारा, m आ गया e raise to four into three. So M L inequality का ये है इक्वेशन। तो यहाँ पे किसका करना है, इनका, वो यहाँ पे लिख देंगे। M की वैल्यू क्या है, e raise to four by three and L क्या है, एट पाई। तो साथ में इस तरह से लिख सकते हैं eight pi e raise to four by three. तो ये हमारा आंसर आ गया। सो ऐसे छोटे छोटे एग्जाम्पल आते हैं, थ्री या फोर मार्क्स में ये इस टाइप के जो एग्जाम्पल है वो इम्पोर्टेंट है, राइट। सो अभी हमने प्रीवियस एग्जाम्पल जो देखा इवोल्यूशन करने का, उसमें भी आपको मैं एक बता देता हूँ। देखो सिंपल से आते हैं। अब देखो यहाँ पे है find the upper bound for the integral, इनका करना है। C is the line segment from z equal to I to z equal to two. So ये लाइन सेगमेंट ये है, आई मतलब क्या होता है, आई को x प्लस आयोटा वाई के साथ कंपेयर करो तो क्या आएगा, पॉइंट जीरो वन आएगा। और ये टू का मतलब क्या है, x ही दिया है और y क्या है, जीरो। सो ये दो पॉइंट के बीच में जो लाइन है वो तो इजी है, ओके। चलो अभी इवोल्यूशन में हमने दो एग्जांपल देखे थे, मैं आपको और एक एग्जांपल बताता हूँ। देखो ये वाला, यहाँ पे मैं थोड़ा स्पीड बता दूंगा, हमने देखा ही है ऐसा एग्जांपल इसीलिए, राइट। तो देखो ये दो पॉइंट के बीच में लाइन है, तो पहले हम यहाँ पे कोई कर्व का इक्वेशन नहीं दिया है, तो ये दो पॉइंट यूज़ करके हम y एंड x के रिलेशन फाइंड करेंगे ऐसे। देन यहाँ पे जेड स्क्वायर है तो जेड की जगह पे क्या रखेंगे, x plus iota y, and d z की जगह पे क्या रखेंगे, d x plus iota d y, और यहाँ पे ये इंटीग्रेशन की लिमिट है। अब हम क्या करेंगे, पूरा x में या y में कन्वर्ट कर देंगे। तो यहाँ पे किस में कन्वर्ट किया है, अभी तक किया नहीं है, उसको एक्सपांड किया x प्लस आयोटा वाई को, तो पूरा y में किया है। तो y की लिमिट क्या आएगी, यहाँ पे देखो ये जीरो जीरो होता है, एक्चुअली ये जीरो प्लस आयोटा जीरो होता है, और ये क्या है फोर प्लस टू वाई। तो यहाँ पे y क्या है जीरो और यहाँ पे क्या है टू, तो इंटीग्रेशन की लिमिट क्या आएगी, जीरो टू टू आएगी। तो देखो जीरो टू टू पूरा y में कर दिया, यहाँ से डी वाई को कॉमन निकालो तो बाकी जो रहेगा उसको बाहर ले लो, कांस्टेंट वाई स्क्वायर का इंटीग्रेशन, तो ये आंसर आएगा। अब मैं बोलूँ ये एफ ऑफ जेड जो है ना अंदर जेड स्क्वायर का हमें करना है, उसका आंसर क्या आता है डेरिवेटिव का, एफ ऑफ जेड हमारा क्या है जेड स्क्वायर है, तो एफ डैश ऑफ जेड क्या आएगा, टू जेड। सो जेड की कोई भी फाइनाइट वैल्यू के लिए एफ ऑफ जेड कैसा है, डिफरेंशिएबल, मतलब एनालिटिक है। तो ये पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा, ये जो हमारा पाथ की कंडीशन दी है ना उस पर डिपेंड करेगा। तो हम उसको अलग तरीके से भी हम कर सकते हैं। देखो इस तरह से आंसर हमारा आया, तो डायरेक्ट जो भी दिया है ना उसका डायरेक्ट इंटीग्रेशन कर दो जेड स्क्वायर का, और ये कॉम्प्लेक्स नंबर रख दो, तो हमारा आंसर तब भी वैसा ही आएगा। वै, वैसे हमने ये इस टाइप का एग्जाम्पल भी देखा है, इस टाइप का भी देखा है, राइट। सो ये दोनों तरीके से कर सकते हैं ये एग्जाम्पल को, क्योंकि ये डिफरेंशिएबल है, एनालिटिक है, सो ये पाथ पे डिपेंड नहीं करता, इंडिपेंडेंट ऑफ कर्व या पाथ हो जाएगा इसीलिए। सो अब ये पाथ दिया है, कर्व दिया है, वो कंडीशन यूज़ करके भी ऐसे फाइंड कर सकते हो और ऐसे भी कर सकते हो डायरेक्टली। गेटिंग, समझ में आया? चलो और एक मैं आपको पोलर में बता देता हूँ। यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, देखो ये भी एग्जाम में आया हुआ है। Find the value of integral, find the value of integral इनकी where C is the right hand half, किसका, इनका, z equal to two into e raise to iota theta of the circle modulus z by two. उसका मतलब क्या होगा, मॉड्यूलस जेड बाई टू का मतलब कि ये सर्कल का इक्वेशन है विथ रेडियस कितनी आ जाएगी, टू। हमने अभी देखा ना modulus z equal to four, okay, from z equal to minus two I to z equal to two I. तो देखो उसको कैसे हम करेंगे। सो ये सर्कल तो हमने ड्रॉ कर दिया। अब ये देखो एक्स एंड आई वाई के फॉर्म में नहीं है, आई थीटा है, मतलब पोलर फॉर्म में दिया है हमें, ये कार्टेशियन फॉर्म में नहीं है। तो क्या करेंगे, यहाँ पे दिया हुआ है थीटा की रेंज कहाँ से कहाँ तक है, minus pi by two to pi by two, मतलब माइनस पाई बाई टू मतलब ये पॉइंट थीटा का, और वहाँ से स्टार्ट हो गया कहाँ तक ये, और दिया भी क्या है राइट है हाफ, मतलब ये पूरा सर्कल नहीं, राइट पोर्शन का हाफ ही लेना है हमें, राइट। सो दिया हुआ कंडीशन ही हम लिखेंगे, थीटा इक्वल टू क्या, minus pi by two to pi by two ये। तो उसके लिए जेड की वैल्यू क्या है, z equal to minus two I है यहाँ पे, और यहाँ पे क्या आ जाएगा z equal to two I. तो यहाँ पे हमें लिखना है तो क्या लिख सकते हैं, जेड इक्वल टू टू लिख सकते हैं। यहाँ पे आई नहीं आएगा क्योंकि ये एक्स एक्सिस पे है इसीलिए, राइट, और ये इमेजनरी एक्सिस पे है तो यहाँ पे माइनस टू आई है, यहाँ पे टू आई है। सो कहाँ से कहाँ जाता है बस वही लिखा है, गेटिंग। सो यहाँ पे जो कंडीशन दी है वही हमने यहाँ पे बताई हुई है। अब उसको सॉल्व करना है, इवेल्युएट करना है। तो ये जो दिया हुआ है वो हम लिखेंगे z equal to two into e raise to iota theta. So यहाँ पे इसका डेरिवेटिव लिखेंगे तो क्या आएगा, लेफ्ट साइड जेड के रिस्पेक्ट में डी जेड, और यहाँ पे क्या आएगा थीटा के रिस्पेक्ट में करना है तो two constant e raise to iota theta का e raise to iota theta ही आएगा इनटू ये आयोटा थीटा थीटा का थीटा के रिस्पेक्ट में क्या आएगा, आयोटा, थीटा का तो वन हो जाएगा और ये डी थीटा। तो लिखेंगे क्या, two i e raise to iota theta into d theta, पता चला। सो दोनों साइड पे ये डेरिवेटिव हो गया। तो देखो क्या आएगा, अभी हमें करना किसका है, देखो जेड बार का, ये तो हमें दिया है right hand half of Z, लेकिन करना कि किसका इंटीग्रेशन, जेड बार का। तो जेड बार इक्वल टू क्या हो जाएगा, जेड इक्वल टू क्या है हमारा two into e raise to iota theta, तो z bar equal to two into e raise to minus iota theta हो जाएगा। यहाँ पे प्लस है तो जेड बार में क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, यानी तो ये जेड बार लिख दिया। अब देखो जिसका करना है वो लिखना है यहाँ पे। सो जेड बार की जगह पे क्या लिखना है, ये two into e raise to minus iota theta, और डी जेड की जगह पे क्या लिखना है, देखो ये ये जेड इक्वल टू हमने लिखा ना, उसके ऊपर से डी जेड, तो डी जेड की जगह पे हम ये रख देंगे two iota e raise to i theta into d theta, right. So ये सब कुछ आ गया है, बस अब ईजी हो गया। अब उसकी लिमिट लिखनी है थीटा की, तो थीटा कहाँ से स्टार्ट होता है, माइनस पाई बाई टू, कहाँ तक जाता है, पाई बाई टू। देखो ये तो minus pi by two to pi by two limit आएगी यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे e raise to minus iota theta है और यहाँ पे e raise to plus iota theta है, तो वो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। सो बाकी क्या रहेगा, ये टू इंटू टू फोर और ये iota into theta into d theta, right. So अभी फोर आई तो कांस्टेंट बाहर ले लो, तो थीटा वन बच जाएगा, तो उसका इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा, theta upper limit pi by two और lower limit minus pi by two, तो क्या आ जाएगा फोर आई ब्रैकेट में pi by two minus minus pi by two, तो प्लस पाई बाई टू हो जाएगा। सो आंसर क्या आएगा हमारा, pi by two plus pi by two क्या हो जाएगा, पाई। तो फोर पाई आई लिख सकते हैं हम। ओके, सो इजी एग्जांपल है, देखो ये फोर आई पाई लिख सकते हैं। ओके, सो इंटीग्रेशन बहुत इजी आएगा, छोटा छोटा आएगा, लेकिन किसका करना है, किस तरह से करना है वो इम्पोर्टेंट है। यहाँ पे ये रेंज किस तरह से लिखनी है और यहाँ पे ये कन्वर्ट किस तरह से करना है, गेटिंग। सो नेक्स्ट वीडियो में हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे।